तो अगर मैं इंडिया से कोई भी फ़ोन लेके आता हूँ या फिर इंडिया का सिम कार्ड लेके आता हूँ तो न्यूजीलैंड में चलेगा या नहीं चलेगा? तो ये है मेरा सैमसंग का फ़ोन जो आज से पाँच साल पहले मैं इंडिया से लेके आया था, टूट फूट गया है। तो इसमें अभी भी इंडिया का सिम कार्ड भी चलता है और न्यूजीलैंड का सिम कार्ड भी चलता है, क्योंकि ये टोटली अनलॉक है और इंडिया में जितने भी फ़ोन्स आते हैं उसमें से मोस्टली अनलॉक आते हैं। उसके साथ साथ इसके अंदर वोडाफोन का सिम कार्ड है जो कि इंडिया से लेके आया था फिर से, वो भी अभी चल रहा है क्योंकि वोडाफोन यहाँ पर न्यूजीलैंड में अवेलेबल है। जियो का कार्ड है तो वो नहीं चलेगा, या फिर एयरटेल का कार्ड है आपके पास तो भी वो न्यूजीलैंड में नहीं चलेगा, बट वोडाफोन का डेफिनेटली चलेगा। तो आज भी अगर बैंक में से कोई मैसेज आता है या फिर लाइट बिल गैस बिल भरने का मैसेज आता है तो अभी यहाँ से मैं ऑपरेट कर सकता हूँ, या फिर कोई भी ओटीपी मैं यहाँ से ले सकता हूँ। तो आपको दूसरा फ़ोन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है।